हेलो दोस्तों, 1msummary चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम जिस किताब के बारे में बात करने वाले हैं वो किताब ankurwarikoo ने लिखी है। इसका नाम है do epic shit. बड़ा सोचे बड़ा करें, do epic shit ankurwarikoo जी की किताब है, जहां वे अपनी असफलताओं के बारे में लिखते हैं, क्योंकि ankurwarikoo जी यह मानते हैं कि आज अगर वो सफल बन पाए हैं तो उन असफलताओं की वजह से ही बन पाए हैं जो कभी उनके रास्ते में आई थी। कितना अच्छा होगा ना अगर हम किसी की गलतियों से सीख पाएं और फिर अपने जीवन में वो गलती न करें। अगर आप भी मेरी तरह ही आप किसी और के जीवन से सीखना चाहते हैं तो आपको बड़ा सोचे बड़ा करें do epic shit किताब जरूर पढ़नी चाहिए। Do epic shit किताब छह भागों में बटी हुई है। Part one, success and failure, सफलता और असफलता। पार्ट टू, habits, आदतें। पार्ट थ्री, अवेयरनेस, जागरूकता। Part four, entrepreneurship, entrepreneurship. Part five, money, पैसा। पार्ट सिक्स, रिलेशनशिप्स, रिश्ते। पार्ट वन, सक्सेस एंड फेलियर, सफलता और असफलता। सभी लोगों के लिए सफलता का मतलब अलग अलग होता है, इसलिए आपको सफलता की अपनी परिभाषा देनी होगी और उस पर खरे रहना होगा। आपकी सफलता और असफलता के लिए दुनिया को निर्णय न लेने दे, क्योंकि सफलता एक ऐसा रिश्ता है जो आपका खुद के साथ है। उदाहरण के लिए, मान लें कि जब आप सुबह उठते हैं तो आपने पांच काम करने की योजना बनाई थी, लेकिन दिन के अंत तक आपने सात काम कर लिए, तो अधिक काम करने की खुशी ही सच्ची उपलब्धि है। दिन के चौबीस घंटे में आपने जो काम करने की ठानी थी और उससे ज़्यादा काम करने की भावना से बढ़कर कुछ भी नहीं है। समय चलता रहता है, ये किसी के लिए रुकता नहीं है। अब से एक साल बाद आप चाहेंगे कि आपने आज ही शुरुआत कर दी होती। इसलिए जो भी आप करना चाहते हैं अभी शुरू कर दें। आज से एक साल बाद आपके काम के क्या परिणाम होंगे ये तो नहीं पता, लेकिन अगर आपने काम की शुरुआत नहीं की तो आपको पछतावा जरूर होगा। ये तो सच है कि आपको एक ही जिंदगी मिली है, लेकिन इस जिंदगी को एक व्यक्ति बन के न जियो। आप जो चाहें वो हो सकते हैं, जो चाहो वो बन सकते हो। एक एंटरप्रेन्योर बने, एक एथलीट या फिर एक कंटेंट क्रिएटर, आप जो सोच सकते हैं वो बन भी सकते हैं। न सफलता मायने रखती है और न ही असफलता। मायने ये रखता है कि आप उस समय के दौरान क्या बनते हैं। पार्ट टू, habits, आदतें। आपकी आदतें आपको बनाती हैं। आप किस तरह के इंसान बनते हैं ये भी आपकी आदतों से तय होता है। लक्ष्य आपकी आदतों के दुश्मन हैं, इसलिए लक्ष्य निर्धारित न करें, आदतें सेट करें। अगर हम आदतों को छोड़ दें और लक्ष्य निर्धारित करें तो ऐसा करने से हम ये भूल जाते हैं कि हम किस तरह के व्यक्ति बनना चाहते हैं। ankurwarikoo की आदतें, habits ऑफ ankurwarikoo। हमेशा अपने साथ एक नोटबुक रखते हैं, सब कुछ लिख कर रखते हैं ताकि उन्हें कुछ याद करने की कोशिश न करनी पड़े। कैलेंडर पर सब कुछ डालते हैं, जहां भी संभव हो सके टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। पार्ट थ्री, अवेयरनेस, जागरूकता। हमारे कार्य हमारी इस भावना से प्रेरित होते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या महसूस करते हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि हम किसकी जिंदगी जी रहे हैं। आपके द्वारा की जाने वाली प्रत्येक क्रिया के प्रति सचेत रहना एक महत्वपूर्ण चीज़ है। हालांकि यह आसान है, लेकिन ज़्यादातर लोग इसका अभ्यास नहीं करते हैं। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इससे आप अपने कार्य निर्धारित न करें।
जीवन में कठिन निर्णय लेने के लिए सबसे अच्छा तरीका है आप अपने आप से यह पूछें, अगर मैंने ये फैसला लिया तो सबसे बुरी चीज़ क्या हो सकती है? अपनी आंखें बंद करें और कल्पना करें कि वो चीज़ हो रही है। फिर पूछे, क्या मैं मानसिक, सामाजिक, आर्थिक, शारीरिक, भावनात्मक रूप से ठीक हो जाऊंगा? यदि हाँ, तो आपको ये फैसला लेना चाहिए। Part four, entrepreneurship. Entrepreneurship entrepreneurship कठिन है। इसे करने के लिए मजबूत इरादों की ज़रूरत होती है और ज़्यादातर लोगों में इरादे की कमी होती है, न कि कुछ करने की क्षमता की। जब आपका इरादा तेज और स्पष्ट हो तो आपके सफल होने की संभावना अधिक होती है। एंटरप्रेन्योरशिप 90% समझ के बारे में और 10% उसे एक्सेक्यूट एग्जीक्यूट करने के बारे में है। यह कोई पेशा नहीं है, यह एक मन की स्थिति है जब आप सही समस्याओं को हल करने के लिए अपने नौकरी से हटके काम करते हैं। यदि आप अपनी नौकरी को एक व्यवसाय की तरह मानते हैं तो आप एक एंटरप्रेन्योर हैं। एक एंटरप्रेन्योर की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि आप लोगों को उनके समाधान के कितने करीब लाने में सक्षम हैं। यदि आपका प्राथमिक लक्ष्य पैसा कमाना है, यदि आप अपनी नौकरी से नफरत करते हैं या यदि आपको लगता है कि यह अच्छा है क्योंकि हर कोई इसे कर रहा है, तो एंटरप्रेन्योरशिप आपके लिए नहीं है। पार्ट फाइव, मनी पैसा। पैसे का सबसे बड़ा उपयोग स्वतंत्रता खरीदना है क्योंकि स्वतंत्रता ही आपको समझदारी से चुनाव करने में मदद करती है। ये स्वतंत्रता ही आपको आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है ये बताती है। पैसे के बारे में आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी चाहिए। अपने समय को महत्व नहीं देना और ऐसा मानना कि यह हमें मुफ्त में मिला है। बहुत अधिक कर्ज लेना, देर से इन्वेस्टमेंट शुरू करना, अपने पैसे की दूसरों के पैसों से तुलना करना, पैसे के पीछे भागना, तेजी से पैसा कमाने की उम्मीद में इन्वेस्टमेंट करना। पार्ट सिक्स, रिलेशनशिप्स रिश्ते। रिश्ते वे स्थान हैं जहां हम बढ़ते हैं और वे ऐसे स्थान भी हैं जहां हमें सबसे ज़्यादा चुनौती दी जाती है। बातचीत से ही सारे रिश्ते चलते हैं। जब रिश्ते में बातचीत खत्म हो जाती है तो मुश्किलें बढ़ने लगती हैं। अगर कुछ ऐसा है जो आपको दूसरे व्यक्ति में पसंद नहीं है, तो कुछ ऐसा भी होना चाहिए जो आपको अपने आप में पसंद न हो। हम दूसरों में जो बदलाव चाहते हैं, उस बदलाव की शुरुआत हमें खुद से करनी चाहिए क्योंकि कोई भी बेकार नहीं होता है। हर कोई कुछ ऐसा जानता है जो आप नहीं जानते। जब हम लोगों से इस मानसिकता के साथ मिलते हैं कि वे कुछ नहीं जानते हैं, तो हम कुछ नया सीखने के सभी दरवाजे बंद कर देते हैं। लेकिन जब हम अपना अहंकार भूलकर कुछ नया सीखने के लिए तैयार रहते हैं तभी हमें पता चलता है कि हम कितना कुछ नहीं जानते हैं। आप ऐसे लोगों के आसपास न रहें जो खुद को ठीक करने के लिए तैयार नहीं हैं, जो अपनी परिस्थितियों से खुश तो नहीं है लेकिन इसे बदलने के लिए भी कुछ नहीं करते हैं। उन रिश्तों से दूर रहें जो आपकी ऊर्जा को खत्म कर देते हैं। हम में से अधिकांश लोगों के पास अपने जीवन में प्यार, तृप्ति, खुशी या फिटनेस नहीं है, क्योंकि इसके लिए प्रयास की आवश्यकता होती है। आप दूसरों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, इससे पता चलता है कि आप स्वयं के साथ कैसा व्यवहार करते हैं।
आंतरिक दुनिया ही बाहरी दुनिया को संचालित करती है, इसलिए खुद का सम्मान करें और आप जिनसे मिलते हैं उनका भी। कंक्लूजन, निष्कर्ष। Do epic shit किताब आपकी सफलता और असफलता के बारे में, आपकी आदतों के बारे में और पैसों के साथ आपका कैसा रिश्ता होना चाहिए उसके बारे में है। आपने अपने रिश्ते कैसे निभाने हैं उसके बारे में है। इस किताब के अंत में ankurwarikoo जी पूछते हैं कि आपकी सुपर पावर क्या है। वो कहते हैं कि मेरी सुपर पावर तो समय है, मुझे पता है कि मेरे समय का इस्तेमाल मैंने कैसे करना है। क्या आपको पता है कि आपकी सुपर पावर क्या है? Do epic shit किताब आपको जागरूक करने के लिए है ताकि आप उन गलतियों से सीख सके जो ankurwarikoo जी ने की। अगर आपको लगता है कि आपको do epic shit किताब एक बार जरूर पढ़नी चाहिए, ये किताब आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, तो आप नीचे दिए गए लिंक से इस किताब को खरीद सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। थैंक्स।